Hello and welcome back to my another video. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सही होंगे। चैनल पे अगर आप नए हैं तो आप चैनल को subscribe कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि मेरी आने वाली जितने भी वीडियोस होंगी आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे और ताकि मेरी कोई भी video आप स्किप ना कर सको। मैं इन्फॉर्मेशन video बनाता रहता हूँ, मैं जेन्युइन video बनाता हूँ, मैं कोई मिर्ची वगैरह लगाता नहीं हूँ। तो और मुझे Instagram पे फॉलो कर लो, कमल कुंवर 2009 मेरी Instagram आईडी है। बात करने वाला हूँ कि मुझे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि जिसमें कि क्या हम US, Canada, Australia, New Zealand इन देशों में जा सकते हैं Malta से। तो उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन उसके बारे में आपको इन्फॉर्म दूँ इन्फॉर्मेशन दूंगा कि क्या आप वाकई में जा सकते हैं उन कंट्रियों में कि नहीं। सबसे पहले हम शुरू करते हैं UK से, क्योंकि सब, सबसे नज़दीक हमें UK पड़ता है Malta से। और UK पहले एक शेंजन जोन था 2019 से पहले, आपको पता होगा UK में ब्रेग्जिट हुआ था 2019 में, जिसकी वजह से अब वो शेंजन का पार्ट नहीं रहा। उससे पहले तो फिर आप जिसके पास Malta की टीआरसी कार्ड थी या Malta का वीज़ा था वो UK जा सकता था। तो UK ने फिर इमिग्रेट इमिग्रेशन वाले जो हैं उनको ख़त्म करने के लिए, मतलब लोग क्या करते थे, ऐसे ही आते थे, टीआरसी कार्ड बनाते थे, वहाँ चले जाते थे। लेकिन Malta के लोगों के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिसके पास Malta का पासपोर्ट है वो एनी how easily जा सकता है वहाँ पे UK में, उनको वीज़े की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन जो एशिया से लोग आते थे टीआरसी कार्ड बनने के बाद UK में चले आया करते थे और वहाँ पे इलीगल होते थे, जिसकी वजह से फिर UK की गवर्नमेंट ने ये स्टेप लिया कि हमको ब्रेग्जिट होना चाहिए। तो ये था ये। और दूसरा हो गया बहुत ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट कंट्रीज़ जो नॉर्थ America में है, यूएस एंड Canada. क्या इनमें आप जा सकते हो? इनमें भी जा सकते हो, क्योंकि आप ऑलरेडी एक ऐसी कंट्री में हो जिसका वीज़ा जल्दी मिलता नहीं है। शेंजन जोन है एक तो, यूरोपियन कंट्री है, और यहाँ पे अगर आप जो जॉब कर रहे हो, ऐसा तो है नहीं कि फेक जॉब करके जैसे इंडिया में बैठ के आप डॉक्यूमेंट बना लेते हो। एजेंट ऐसे होते हैं कि आपकी जो बैंक स्टेटमेंट है वो तैयार कर देते हैं, बीस तीस हज़ार जो भी चार्ज करते होंगे वो आपका छः महीने का स्टेटमेंट आपको प्रॉपर से आपको दे देते हैं वो। लेकिन यहाँ पे वो काम तो होता नहीं है। जो जेन्युइन बंदा अगर काम कर रहा होगा तो डेफिनेटली उसकी सैलरी अकाउंट में जा रही होगी और आपने वही शो ऑफ करना होता है वहाँ पे यूएस और Canada के लिए। पहले बात करूँगा मैं UK UK से। UK में जाने के लिए कहते होते हैं कि UK का क्या माँगता क्या है कि छः महीने की पे स्लिप होनी चाहिए, छः महीने का बैंक स्टेटमेंट होना चाहिए और कंपनी की तरफ से एनओसी होनी चाहिए अगर आपने UK में ट्राई करना है तो। UK का अगर आपको विजिटर वीज़ा चाहिए तो। दो प्रकार के वीज़े होते हैं, एक होता है विजिटर वीज़ा, एक होता है विजिट वीज़ा। विजिट वीज़ा में क्या होता है कि आपका कोई बंदा है किसी स्पेसिफिक कंट्री में, आप उसको मिलने के लिए जा रहे हो, उसे कहते हैं विजिट वीज़ा। तो उस कंडीशन में फिर क्या होता है कि जो वहाँ पे रह रहा होता है आपको स्पॉन्सर कर सकता है, ठीक है, आपका जो खर्चा है वो उठाएगा, तो उस कंडीशन में वीज़ा इजीली मिल जाता है। विजिटर वीज़ा में सब कुछ स्पॉन्सर आपने खुद का करना है, ठीक है जी। तो ये होता है। और UK में, UK की जो विजिट विजिटर वीज़ा है सबसे एक्सपेंसिव है। अगर आप अराउंड द वर्ल्ड अगर कंपेयर करते हो तो उसका वीज़ा बहुत महंगा है। अब छः महीने का वीज़ा देता है UK, ठीक है जी, हंड्रेड पाउंड लेता है। उसके बाद फिर एक साल का है, दो साल का, वो फीस बढ़ती जाएगी। मैक्सिमम टेन ईयर का वीज़ा देता है, उसकी फ़ीस और ज़्यादा बढ़ जाती है। ईजिली मिल जाता है माल्टा से जो लोग UK जाना चाहते हैं। बस आपको क्या करना है, थ्री थाउजेंड यूरो आपके अकाउंट में होने चाहिए और आपको वीज़ा मिल जाएगा अगर आपने UK का ट्राई करना है। नेक्स्ट बात करेंगे Canada की। Canada का जल्दी वीज़ा मिलता नहीं है क्योंकि Canada में आपको पता ही है ज़्यादातर वो जो एरिया है वो जो यूएस के साथ वाला जो एरिया है वहाँ पे ज़्यादातर उसकी आबादी है। आबादी भी शायद ढाई से तीन करोड़ उनकी आबादी है। तो वहाँ पे लोग, वहाँ पे अगर आप देखोगे घूमने के घूमने के मतलब से तो वहाँ पे इतना कुछ है नहीं घूमने के लिए। सिर्फ और सिर्फ ये क्या है कि वहाँ जाके लाइफ अच्छी हो जाती है, सैलरी आपको अच्छी मिल जाती है, बस ये इतना ही फ़र्क है। और आपको कुछ टाइम के बाद आपको पीआर, उसके बाद नेशनलिटी मिल जाती है। Canada का सीधा डायरेक्ट यहाँ से अप्लाई करना रिस्की होता है क्योंकि जल्दी मिलता नहीं है Canada का वीज़ा। अगर आपने US, Canada, New Zealand, Australia <clears throat> अगर आपने जाना है तो सबसे पहले आप UK का ट्राई करो। UK का अगर आपका वीज़ा मिल गया उसके बाद उधर जाना बहुत ईजी हो जाएगा क्योंकि वहाँ की इमिग्रेशन भी ये देखेगी कि बंदा UK से पहले UK जा चुका है और UK से वापस अपने जहाँ पे वो काम कर रहा था वहाँ पे अपना काम कैरी कर रहा था, काम कर रहा था कंटिन्यू। तो UK का वीज़ा लगाने का ये बेनिफिट यही होगा क्योंकि एक तो ईजीली लग जाएगा और आपका एक इंटरनेशनल travel और हो जाएगा कि बंदा वहाँ से वहाँ पे घूमने के लिए गया था और वापस भी आ गया। और Canada में अगर Canada से लगाने से पहले मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा आप यूएस का ट्राई करो। यूएस का बहुत जल्दी हो जाता है, वो इतना ज़्यादा लग करते नहीं है, सिर्फ आपका फंड देखते हैं। फाइव थाउजेंड यूरो आपके अकाउंट में है और एक हफ़्ता आप घूमने के लिए जा रहे हो तो इनफ है। तो डॉक्यूमेंट के लिए क्या होता है कि वही एनओसी लगती है, छः महीने का बैंक स्टेटमेंट मांगते हैं वो लोग। कंपनी की तरफ से एनओसी अगर मिल जाए तो मच बेटर है। और एक आइटनरी बना लेना आपकी, आपने यूएस में कहाँ कहाँ स्पेसिफिक जगह में जाना है घूमने के लिए। तो इससे एम्बेसी क्या दिखेगी कि बंदा बंदे को पता है कि उसने कहाँ कहाँ जाना है। आपने अप्लाई कर दिया, आपको पता ही नहीं है आपने कहाँ जाना है, कहाँ घूमना है, क्या करोगे, कुछ प्लान ही नहीं है, तो फिर डेफिनेटली आपको वीज़ा वो नहीं देंगे। और वीज़ा भी उनका बहुत सस्ता होता है, वन सिक्सटी यूएस डॉलर लगते हैं और टेन ईयर का वीज़ा देता है। सेम Canada भी आपको टेन ईयर का वीज़ा देगा और बहुत ईजीली हो जाता है वहाँ पे, इतना टफ नहीं है। और दूसरी बात क्या थी कि उसके बाद अगर आपको यूएस का वीज़ा मिल गया तो Canada को आपको वीज़ा आराम से मिल जाएगा, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ ये देखेंगे कि बंदे ने बंदे के पास ऑलरेडी यूएस का वीज़ा है, तो डेफिनेटली आपको फिर Canada का वीज़ा मिल जाएगा, इसमें कोई दो राय ही नहीं है। सेम ऑस्ट्रेलिया का भी यही है, सेम प्रोसीजर है। आपके पास अगर यूएस का वीज़ा अगर आपके पासपोर्ट पे अगर लग गया ना तो आपकी समझ लो कि चांदी चांदी हो गई, क्योंकि हर कंट्री आपको बहुत ईजीली आपको वीज़ा दे देगी। जैसे दुबई हो गया, सऊदी हो गया, इन कंट्रियों के लिए आपको वीज़ा लेने की जरूरत नहीं है। वीज़ा यूएस का वीज़ा देखते ही आपको एंट्री मिल जाएगी। तो ये पावरफुल, ये पावर है यूएस के वीज़ा का।
तो उम्मीद करता हूँ कि आप जब भी अप्लाई करोगे, आपने डॉक्यूमेंट आपने बहुत स्ट्रॉन्ग करने हैं प्रॉपर, उसके बाद अप्लाई करो, क्योंकि एक बार रिजेक्शन अगर लग जाती है ना तो उसको रिफिल करना बहुत मुश्किल होता है जल्दी। वो पहले वही कंसिडर करते हैं कि बंदा बंदे का क्या कहते हैं ये रिजेक्ट हुआ क्यों था। और जो यूएस का जो वीज़ा होता है वो बी वन बी टू होता है वीज़ा, आपको पता होगा। तो इस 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 कैटेगरी पे आप लोग अपना वीज़ा ले सकते हो। पहले क्या था कि जो यूएस का जो विजिटर वीज़ा था उसको वर्क परमिट में एक्सटेंड करना बहुत टफ था, लेकिन अब राहत मिल गई है। अब अगर आपको विजिटर वीज़ा मिलता है यूएस का, आप उसको वर्क परमिट में कन्वर्ट भी कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो शेयर कर देना एंड लाइक कर देना। Thank you so much.